बढ़त लेगी। और क्यों बढ़त लेगी? सपा के शासन में केवल दंगा हुआ है। एक सप्ताह के अंदर 4 दंगे होते थे और पश्चिमी uttar pradesh में कोई अपने को सुरक्षित महसूस नहीं करता था। अराजकता का माहौल था। बेटी स्कूल जाती थी, स्कूटी लोग छोड़ा लेते थे, खेत से ट्रैक्टर उठाकर मेरठ में काट देते थे, घर से स्कॉर्पियो उठाकर लोग काट देते थे और कोई पुरसा हाल भी नहीं था, ना रिपोर्ट दर्ज होता था। सेकंड, किसी गरीब को खुशहाली नहीं थी, गरीबों के ऊपर अत्याचार होता था। किस आधार पर वोटिंग देंगे? जो पिछले 5 साल पहले लोगों ने लूटा है, ना बिजली, ना पानी, ना सड़क, और विकास भी नहीं किया, तो किस आधार पर वोट देंगे? लोग विकास के नाम पर वोटिंग कर रहे हैं, गरीबों के लाभार्थी जो हुए हैं कल्याण के नाम पर वोटिंग कर रहे हैं। और लोगों को मोदी जी पर विश्वास है, योगी जी पर विश्वास है कि यार ये हैं, ये दोनों नेता के नेतृत्व में गरीबों का कल्याण हो सकता है, विकास हो सकता है और कानून का राज है। तो आज पहले लोग बागपत जाते थे दिल्ली से तो 3-3 घंटे लगते थे, सहारनपुर जाते थे 4-4 घंटे लगते थे, मेरठ जाते थे लोग 3-3 घंटे लगते थे। आज आधा घंटा में पहुंच जा रहे हैं। अच्छी अच्छी सड़कें बन गई है, कनेक्टिविटी हो गई है, मेट्रो चल रहा है, अच्छी अच्छी ट्रेनें चल रही हैं, सड़क अच्छी अच्छी बन गई है, गाड़ियां चल रही हैं। अब सफर जो 7 घंटे का था 2-2 घंटे में हो रहा है, 3 घंटे में हो रहा है। तो किस आधार? विकास के आधार पर लोग वोट देंगे और गरीबों के कल्याण के नाम पर वोटिंग करेंगे। और बीजेपी एक तरफा, लोगों की आंखें फट जाएगी जब रिजल्ट देखेंगे। और सपा तो दूर दूर तक पश्चिमी uttar pradesh में एक आध दो सीटें जीत जाए तो जीत जाए।
पश्चिमी uttar pradesh में देखा गया, आपके मुख्यमंत्री जी ने कहा कि गर्मी में सर्दी का एहसास करा देंगे। पूर्वी uttar pradesh पूर्वांचल में चुनाव होगा, वहां पे जातिगत समीकरण है। तो पश्चिमी uttar pradesh में जो आप लोगों का स्लोगन था, क्या वो कारगर रहा? और पूर्वी uttar pradesh में जातिगत समीकरण को कैसे साधेंगे, क्योंकि कई दल जो आपके साथ थे वो अब दूसरे दल के साथ।
देखिए, एक समय था कि लोग जातिवाद की बात करते थे और जाति के आधार पर वोटिंग करते थे। आप देखेंगे uttar pradesh की राजनीति को सपा बसपा ने कभी जातिवाद का नारा, कभी गुंडागर्दी, कभी पूंजीपतियों को टिकट देकर। एक समय था कि वकील नेता बनते थे, अध्यापक लीडर बनते थे। बीच में ऐसा आया कि गुंडे, बदमाश और प्रॉपर्टी कमाकर टिकट लेकर चुनाव लड़ते थे और चुनाव जीतते थे। लेकिन अब आज चुनाव जो हो रहा है 2014 के से और आदरणीय मोदी जी के आने के बाद देश की राजनीति में अब विकास के नाम पर वोट होता है और ईमानदारी के नाम पर वोटिंग होती है। आपके पास ईमानदार नेतृत्व है क्या? विकास के मुद्दे हैं क्या? तो आपके पास सही नहीं है, घोर घोर परिवारवाद है, वंशवाद है। तो लोगों का विश्वास परिवारवाद, वंशवाद से उठ रहा है। अरे यार, ये नेता करेगा, फिर इसका बेटा करेगा, फिर इसका नाती करेगा, और एक खानदान मिलकर पूरे राज्य को लूटता है, कोई काम ही नहीं है। तो जैसे एक पहले एक कुनबा नहीं रहता था, तो जहां जातिवाद, जहां परिवार है वहीं जातिवाद है, और जहां जातिवाद है वहीं भ्रष्टाचार है। इसलिए 2022 का चुनाव विकास के नाम पर वोट में मिलेगा, राष्ट्रवाद के नाम पर वोटिंग होगा, और गरीब के कल्याण के नाम पर वोट होगा, और कानून व्यवस्था के नाम पर वोट होगा कि शांति है। आज एक अधिकारी मेरे को मिला, बोला पीसफुल चुनाव, मैं आज तक हमने जीवन में नहीं देखा। कर्नाटका का अधिकारी ऑब्जर्वर और यहाँ में था। तो इतना अच्छा माहौल राज्य का है, न एक दंगा, न फसाद, न गुंडागर्दी, न बम फट रहे हैं। सपा के शासन में रोज बम फटते थे, तो सपा को क्यों पसंद करेंगे लोग? साफ कर देंगे सपा को, मैं गारंटी से कहता हूं। और बीजेपी को प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनाएंगे।
आप बात विकास की कर रहे हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के बारे में कहा जाता है कि वोट धर्म के नाम पे मांग रहे हैं और अखिलेश यादव का कनेक्शन आतंक से आप लोग जोड़ रहे हैं।
देखिए, अखिलेश जी हमेशा सपा की सरकार आतंकवाद की बात करती है छोड़ने के लिए, मुकदमे वापस की बात करती है, आतंकवादियों को वापस, सीमी को लोग प्रश्रय देते हैं, सीमी को मुकदमा वापस करने। तो क्या है, सपा के शासन में।